लेकिन जो इमान दाइसे टैक्स भरता है उसकी कोई परवा नहीं है और इसलिए हमारा निर्णा है कि विदेश से जो काला धन वापिस लाएंगे उसमें से कुछ परसंटेज ये जो रेगुलर सेलेवार सेलेरी वाले लोग इंकम डाइस भरते हैं ना उनको इनाम के दिरुप कि इज़त की जाएगी बहुत सारी चर्चा इस बात को लेकर चल रही है कि जिस तरह से इंकम टैक्स को लेकर के उम्मीद की जा रही थी काफी समय से तो इस बार इंकम टैक्स को एक्स बढ़ाने का टैक्स तो टैक्स को कम नहीं किया गया कोर्परेट को के टैक्स को कम किया का उमीद है तो मैं बड़ा नहीं दिया लेकिन ऐसा क्या हुआ कि टैक्स में कोई भी रिबेट नहीं मिली आम जंता जो पुब्लिक खासवर पिस अलिट क्लास है उसको बहुत उमीदे थी इस बार बजट से मैंने टैक्स इंक्रीस नहीं किया वह बात मैं दोराना चाहती हूं लास्ट यर भी इस साल भी एक भी पैसा टैक्स के द्वारा मैंने अडिशनली खमाने के लिए कोई कोशिश नहीं की पिछले बार प्रदान मंत्री जी का आदेश्ता की डेफिसित कितने भी क्यों नहो पैंडेमिक के समय जंता के ऊपर टैक्स का बोज डालना नहीं वोई इ टैक्स के द्वारा कोई पैसा खमा करके पैंडेमिक के समय जो डिमांड्स और चैलेंजस है अमारे उपर उसको कोई उससे राहत डूनने का अटेम्ट भी नहीं किया टैक्स इंक्रीस नहीं हुआ